नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले तो मैं Dr. Amit Maheshwari आपके हृदय में विराजमान प्रभु को अपना प्रणाम करता हूं और ईश्वर से कामना करता हूं कि आप और आपका परिवार हमेशा खुशहाल रहे। कहते हैं कि जीवन में सीखने का महत्व बहुत इंपॉर्टेंट है। अब ये डिपेंड करता है कि आप कौन सी बात कब, कहां, कैसे और किस परिस्थिति में सीखते हैं। आपने बचपन से रामायण तो देखी होगी। रामायण में बहुत सारे ऐसे सूत्र हैं, यदि उनको अपने जीवन में अनुकरण कर लेना तो जीवन वैसे ही सफल हो जाएगा। आज मैं बात करने वाला हूं 5 की investment lesson from Ramayana. भगवान राम से या रामायण से हमने क्या जीवन में ऐसा सीखा जिसका अनुकरण करने के बाद हम आसानी से सफल हो सकते हैं। तो सबसे पहली बात जो हम रामायण से सीख सकते हैं वो क्या है? Clearly define your budget for expenses. Lakshman रेखा की तरह, मतलब आप सबसे पहले क्लियरली डिफाइन कर लें कि आपका जो बजट है वो क्या है। आपको किसी भी कंडीशन में बजट को पार नहीं करना है, क्योंकि जैसे ही आप बजट को पार करते हैं कहीं ना कहीं आप व्यापार में या परिवार में डेंजर जोन में आ जाते हैं। मतलब ऐसी परिस्थिति में आ जाते हैं कि कभी भी आपको नुकसान हो सकता है या आपका व्यापार बंद होने की स्थिति में आ सकता है। इसीलिए एक बजट की लक्ष्मण रेखा खींच लें और ये सभी को डिफाइन कर दें कि इस बजट की लक्ष्मण रेखा को हम पार नहीं करेंगे। अगर हम पार करते हैं तो जीवन खतरे में आ सकता है। ये बात हम रामायण से सीख सकते हैं। दूसरी जो इंपॉर्टेंट बात है, गेट your family secured. अपनी फैमिली को ना सिक्योर्ड बनाएं। अब सिक्योर्ड बनाने का मतलब ये नहीं कि आप बॉडी बिल्डर बन जाएं और खुद आत्मरक्षा उनकी करें। सिक्योर्ड बनाने का मतलब ऐसे लोगों को अपनी टीम में लें, ऐसे साथियों को अपने साथ लें या ऐसी कंपनीज का इसके साथ टाई अप करें जो आपकी लाइफ को सिक्योर्ड कर ले। जैसे रामायण में भगवान राम ने भगवान हनुमान को अपने साथ लिया और अपने आप को सिक्योर्ड बनाया एक इंश्योरेंस पॉलिसी की तरह। जैसे अगर आप अपने आप को सेफ बनाना चाहते हैं ना, सिक्योर्ड बनाना चाहते हैं, तो हनुमान जैसे लोग आपके पास होने चाहिए, आपकी टीम में होने चाहिए, ताकि आपकी लाइफ सिक्योर्ड हो। अब ये जो सिक्योरिटी है ना, वो ठीक उस तरह से काम करती है जैसे संजीवनी बूटी ने लक्ष्मण जी को जीवित करने का काम किया था। अब ये कैसे काम करता है? हम में से बहुत सारे लोग अपने व्यापार में ना इंश्योरेंस नहीं कराते हैं, और इंश्योरेंस कराना व्यापार के लिए बहुत जरूरी होता है। आप कहोगे कि व्यापार का क्या इंश्योरेंस है? जैसे फायर इंश्योरेंस, थेफ्ट इंश्योरेंस, ये दो ऐसे मेजर इंश्योरेंस हैं जिसकी वजह से कई बार हमारा पूरा का पूरा साम्राज्य अचानक हिल जाता है। अचानक पता लगा कि आपकी फैक्ट्री में आग लग गई और जो कुछ भी आपने सपना बनाया था, सब कुछ तैयार किया था, पूरी शिद्दत से काम किया था, वो एकदम स्वाहा हो गया। या अचानक ऐसी चोरी हुई जिसकी वजह से आपका व्यापार बंद होने के कगार पर आ गया। इसीलिए अपने जीवन में हनुमान की तरह एक इंश्योरेंस पॉलिसी जरूर रखें जो हर समस्या के समय में आपका समाधान करने के लिए आपके साथ हो और आपके जीवन को बेहतर बनाए, आपके व्यापार को बचाए रखने का काम करे, संजीवनी बूटी की तरह आपके साथ काम करे। दूसरी इंपॉर्टेंट बात है कि दुनिया के सफल लोगों ने ना सबसे पहला जो काम किया है वो अपनी टीम को बिल्ड करने पर किया है, और यही बात हम रामायण से सीख सकते हैं। भगवान श्री राम जब रावण से युद्ध करने जा रहे थे ना, तो उनको पता था कि अकेले युद्ध करना बहुत मुश्किल हो जाएगा उनके लिए, तो उन्होंने एक टीम बिल्ड की। इसीलिए ध्यान रखिए, building an army is most important thing when you are trying to grow your business. अगर बिजनेस को नेक्स्ट लेवल ले जाना है ना, देखिए बहुत सारे लोगों का उद्देश्य तो क्या है, सोल प्रोप्राइटरशिप के रूप में बिजनेस करना है, एकल स्वामित्व फर्म चलानी है, खुद ही मालिक है, खुद ही इंप्लॉई है, खुद ही वर्कर है, खुद ही स्वीपर है, खुद ही सेल्समैन है, खुद ही अकाउंटेंट है, सब कुछ काम खुद कर रहे हैं, तो उनके ऊपर तो ये बात लागू नहीं होती। हाँ, अगर आपको एक बड़े लक्ष्य को हासिल करना है तो आपको अपनी आर्मी बिल्ड करनी पड़ेगी। बड़ा युद्ध करना है तो आपकी टीम में पावरफुल लोग होना जरूरी है। जैसे भगवान श्री राम ने एक टीम बनाई रावण से युद्ध करने के लिए। क्या सुग्रीव, हनुमान, अंगद, विभीषण, जामवंत, नल, नील, क्राथ, संपाति और जटायु जैसे ताकतवर लोगों को अपने साथ लिया और एक टीम का गठन किया और टीम के गठन के साथ अपने लक्ष्यों को हासिल किया। यही बात बिजनेस पर लागू होती है। Sales expert, marketing expert, finance expert, management expert, ये सब लोग जब आपके साथ होते हैं ना, तो आपके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स बनते हैं और ये सारे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर मिलकर एक कंपनी को एक लक्ष्य हासिल करने के लिए निरंतर प्रयास करते हैं और अपने लक्ष्यों में सफल होने का विश्वास अपने मन में रखते हैं। तो इसीलिए जरूरी है आपके पास एक बेहतर बिजनेस आर्मी होनी चाहिए। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात हम रामायण से सीख सकते हैं वो क्या है, everything that shines not a gold. हर वो चीज जो चमक रही है वो सोने की तरह नहीं होती। कई बार ना हमें हमारी लाइफ में ऐसी अपॉर्चुनिटीज दिखाई देती है कि अगर मैं इन अपॉर्चुनिटी को ग्रैब कर लूँ ना तो शायद मैं बहुत तेजी से आगे बढ़ जाऊंगा। जैसे एक बात बताता हूँ, स्टार्टअप फंडिंग इवेंट्स के बारे में आप देखते हैं ना, तो हर एक बिजनेस ओनर को ये लगता है कि मेरे बिजनेस में अगर फंडिंग मिल जाए तो मैं नेक्स्ट लेवल पहुंच जाऊंगा। तो जो फंडिंग है, जो इन्वेस्टर है, जो एंजल इन्वेस्टर है, जो फंड प्रोवाइडर है, वो उस गोल्डन हिरन की तरह है। कई बार वो आपको investing तो दे देता है, लेकिन बदले में इतनी बड़ी इक्विटी ले लेता है कि कई बार आपका कंपनी पर कंट्रोल ही नहीं बचता है। तो ऐसे में इस बात को समझ लीजिए कि हर सुनहरी चीज गोल्ड नहीं होती। हर अपॉर्चुनिटी आपको लाइफ में ग्रैब करनी है, ऐसा प्रयास कभी ना करें। देखें, समझें, परखें और जब आपको लगे ये अपॉर्चुनिटी मेरे लिए बेहतर है, मुझे नेक्स्ट लेवल ले जा सकती है, मेरे बिजनेस को फायदा दे सकती है, मुझे बिजनेस की ग्रोथ को आगे बढ़ाने में मदद कर सकती है, तभी उस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करें। कई बार फाइनेंसिंग की बहुत सारी स्कीम्स आ जाती है, इतने समय के लिए पैसा डिपॉजिट करो डबल हो जाएगा, तो कहीं ना कहीं लॉस की संभावनाओं की ओर आप आगे बढ़ रहे होते हैं। इसीलिए ध्यान रखिए, हर चमकने वाली चीज़, हर पीली चीज़, हर शाइनिंग चीज़ सोना नहीं होती। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट बात हम रामायण से सीख सकते हैं, take small steps to build huge Ram Setu. अगर आप एक बहुत बड़ा पुल बनाना चाहते हैं, बहुत बड़ा प्रोजेक्ट करना चाहते हैं, बहुत बड़े लक्ष्य हासिल करना चाहते हैं, बहुत बड़ी कंपनी बनाना चाहते हैं, तो जरूरी है कि छोटे-छोटे स्टेप्स लें। अब छोटे स्टेप्स का मतलब है, भगवान श्री राम ने जब राम सेतु बनाया था ना, तो पूरी वानर सेना को साथ लिया और राइट आर्किटेक्ट को साथ में लिया। कौन? नल और नील, क्योंकि उनके हाथ में वो कला थी कि जिस पत्थर पर वो आ, अपने हाथ से वहां रखेंगे नाम लिखकर, वो पत्थर पानी में तैरने लग जाएगा। तो नल और नील ने मिलकर राम सेतु का निर्माण किया। लेकिन ऐसा नहीं कि एक बार में बड़े-बड़े प्रोजेक्ट को कंप्लीट किया, छोटे-छोटे पत्थर जोड़ते गए, जोड़ते गए, जोड़ते गए और राम सेतु बनकर तैयार हो गया। तो जो शॉर्टकट्स होते हैं ना लाइफ में, वो कई बार तो आपको बहुत अधिक सफलता की बुलंदी तक ले जाते हैं, लेकिन कई बार आपको बिल्कुल ध्वस्त करके भी रख देते हैं। इसीलिए लाइफ में अगर आगे बढ़ना है, छोटे छोटे स्टेप्स। अगर आप 10 साल का लक्ष्य हासिल करना चाहते हैं ना, तो 10 साल के लक्ष्य को लगभग 3 से 4 हिस्सों में बांटें। 5 साल का क्या लक्ष्य है, 3 साल का क्या लक्ष्य है, 2 साल का क्या लक्ष्य है, 1 साल का क्या लक्ष्य है, और उस छोटे लक्ष्य को भी और छोटे लक्ष्यों में बांटें कि 6 महीने का क्या टारगेट है, 3 महीने का क्या टारगेट है, 1 महीने का क्या टारगेट है। 1 महीने के टारगेट को पूरा करने के लिए रोजाना कितना काम हमें करना है, एक हफ्ते में कितना काम करना है, चारों हफ्ते मिला के कितना काम करना है। तो अपने लक्ष्यों को छोटे-छोटे लक्ष्यों में बांटें और छोटे-छोटे लक्ष्य हासिल करना आसान होता है। और जब आप छोटे-छोटे कदम चलना शुरू करेंगे तो वो छोटे-छोटे कदम एक दिन सफलता की बुलंदी तक आपको ज़रूर लेकर जाएंगे। मैंने भी अपनी लाइफ में ऐसा ही किया। कोचिंग इंस्टीट्यूट से टेक्निकल एजुकेशन, टेक्निकल एजुकेशन से मॉड्यूलर किचन, मॉड्यूलर किचन के बिजनेस से धीरे-धीरे फ्रेंचाइजी बिजनेस करते करते हमने पूरे भारतवर्ष में फ्रेंचाइजी शोरूम बनाए। तो यही तरीका होता है लाइफ में आगे बढ़ने का। ये ट्रेडिशनल मेथड भी है। बहुत सारे लोगों को लगता है मॉडर्न मेथड क्या है, प्रपोजल बनाओ, इन्वेस्टर्स के पास जाओ, फंडिंग लेकर आओ। लेकिन आपको शायद अंदाज़ा नहीं है, हज़ारों लाखों लोगों में से चंद ऐसे लोग हैं जिनके प्रपोजल पर, जिनके प्रोजेक्ट पर, जिनके स्टार्टअप पर इन्वेस्टर इन्वेस्ट करने के लिए तैयार हो जाते हैं। उसके बावजूद भी 97% जो है ना प्रोजेक्ट्स वो फेल हो जाते हैं। 3% जो स्टार्टअप्स है वो बिल्ड होने की काबिलियत रखते हैं, आगे बढ़ने की काबिलियत रखते हैं। इसीलिए छोटे-छोटे स्टेप्स लें, सफलता आपके कदम ज़रूर चूमेगी। और ये सारे स्टेप्स मैंने सीखे रामायण से, भगवान श्री राम से, उनकी पूरी टीम से। और यही बात आप भी सीख सकते हैं, बशर्ते आप उसको अपने जीवन में अमल करने के लिए तैयार हों। इसके अलावा आपके मन में बिजनेस को लेकर कोई भी प्रश्न है तो वो प्रश्न हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं Dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।